हेलो एंड वेलकम बैक आप देख रहें दर स्पेशाल नेशन और मैं मुकेश कुमार आज मैं आपके लिए पार्टीशिपल नामत चैप्टर लाया हूं यह नॉन फाइनाइट के अंदर गताता है और बहुत ही महत्तोपूर्ण चैप्टर है पार्टीशिपल को क्रिडन्थ असमापिका या पुर्वकाली क्रिया के नाम से भी जाना जाता है पार्टीशिपल को अंसतह क्रिया और अंसतह बिशेशन माना जाता है इसलिए इसे हम भर्वल एड्जेक्टिक या क्राइक बिशेशन कह जगते हैं Participle is partly a verb or partly an adjective so it is called verbal adjective Participle का निर्मान मुख्य क्रिया के अंत में ing ed ent आदी को जोड़ कर किया जाता है It is formed by adding ing ed ent to the where form of the verb and using having before past participle form of the verb और having का परियोग क्रिया के तिस्रे रूप के पहले कर के participle का निर्मान किया जाता है Participle मुख्यता तिन तरह के होते हैं आईए देखते हैं सबसे पहले होता है परजेन पार्टिक्शिपल जब आप क्रिया के साथ ता हुआ ती हुई ते हुए देखेंगे ता हुआ ती हुए ते हुए तो आप समझ लेना कि यह परजेन पार्टिक्शिपल का है और इसको हम भर्वफोर यानि जेरंड की अवस्था में क्रिया यानि आई एंजी जोड देंगे क्रिया में तो वह बनेगा जैसे मैंने राम को नाचते हुए देखा मैंने राम को नाचते हुए देखा सबसे पहले मैंने क्या किया तो देखा तो आई शा मैंने किसे देखा तो राम को देखा तो राम क्या कर रहा था नाच रहा था यानि नाचते हुए यह पाहचान मिला तो अब उस क्रिया को भी फोर के रुप में चेंज करना होगा तो डांस तो हो जाएगा डांसिंग तो आईशा राम डांसिंग जहां तक बात करें पर्जेंट पर्टिशिपल का ति इसका पहचान होता है ता हुआ, ती हुई, ते हुए और इसे बनानी के लिए हम भी फोर का परियोग करते हैं वहीं अगर बात करें पर्टिशिपल तो इसका पहचान होता है क्रिया के साथ आ हुआ, ई हुई, ए हुए और इसे बनाने के लिए भी थ्री पर्टिशिपल फोर्म अब दभर्व का परियोग करते हैं जैसे शींग और इसके लिए करना होगा शेद वहीं अगर बात करें पर्टिशिपल तो पर्टिशिपल का पहचान होता है कर या करके और इसके लिए हैभिंग को भी थ्री के पहले रखते हैं जैसे हैभिंग शींग पार्टिशिपल की पहचान हो गई है अब उसे बना कर देखते हैं मैंने उसे जाते हुए देखा या पहचान है पर्टिशिपल का तो आप बनाईए आई शाह मैंने देखा कीसे उसे हिम क्या कर रहा था जा रहा था गोई यह भी फोर पर्टिशिपल के अनुसार वह चलती हुई गाड़ी से कुद पड़ी तो वह कुद पड़ी सी जंप आफ दर रॉनिंग ट्रैन मैंने टूटा हुआ कलम ते टूटा हुआ पास्ट पार्टीशिपल आई थ्रीव और ब्रोकन पें मैंने गीरा हुआ कलम लिया तो मैंने लिया आई टूक कैसा तो फॉलन फॉलन पिन वही घर जाकर मैंने खाना खाया तो यह आपका पर्फेक्ट पार्टीशिपल में है तो हैविंग से बनेगा हैविंग जाकर गोन कहां जाकर तो घर तो हाउश मैंने खाना खाया आई टूक माई मिल बिद्याले से आकर वह खेलने गया हैविंग कम फ्रॉम अश्कूल ही वेंट टू प्ले अवर कि आपको यह पार्टीशिपल समझ में आया होगा इसके दूसरे पार्ट में हम पर्जेन पार्टीशाइपल पस्ट पा ताटीशिपल और पर्फेक्ट पार्टीश पार्टीशाइपल क करेंग और यह तिन खंडों में उमेद है, शमाप तो हो सकता है आप मेरे चैनल से जुड़े रहें, बने रहें एक लाइक और एक सस्क्राइब तो अपेचित है धन्यवाद